भारत का सबसे बड़ा दुश्मन कराची में बैठा daud ibrahim रिमोट कंट्रोल की तरह हर देश में मौजूद अपने गुर्गों के जरिए अपना धंधा चला रहा है और खुद कराची के सेफ हाउस में बैठा रहता है। डी कंपनी के उसके गुर्गे अपना काम करते रहते हैं और जहां कोई परेशानी आती है फिर दाऊद खुद को आगे करता है और एक फोन कॉल से सारी परेशानी खत्म। आज तक के हाथ लगा है daud ibrahim की हिंदुस्तान में बातचीत करते हुए वो फोन कॉल जो आज से पहले दुनिया के किसी भी टीवी चैनल पर ना आपने कभी सुना होगा और ना अखबारों में कहीं जिक्र सुना होगा। कराची में बैठा डॉन बेखौफ होकर हिंदुस्तान में अपनी बादशाहत चला रहा था, लेकिन मोदी सरकार के आने से पहले 2014 में भारत में सरकार बदली और नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी की अगुवाई वाली पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। बस यहीं से शुरू हो गया दाऊद पर शिकंजा कसने का सिलसिला। बस इस फोन की एक भनक ने उसके प्लान को फेल कर दिया और फिर मुंबई में हुई डॉन के भाई इकबाल कास्कर की गिरफ्तारी ने सबको चौंका दिया। हिंदुस्तान में अंडरवर्ल्ड डॉन daud ibrahim की मौजूदगी का वो सबूत जिससे साबित होता है कि वो भले ही कराची में रहता हो लेकिन राज वो मुंबई और मुंबई अंडरवर्ल्ड पर आज भी करता है। पढ़िए वो बातचीत जिसको सुनने के बाद मोदी सरकार ने फेल कर दिया daud ibrahim का प्लान मुंबई। दाऊद हाँ बिल्कुल बताता हूँ कौन से दिन निकाह है। रिजवाना कल भाई, कल असर है। दाऊद कल असर में है। रिजवाना जी भाई। दाऊद कहाँ? शाहजहांपुर में। रिजवाना नहीं भाई नासिक में। दाऊद अच्छा अच्छा ठीक है चलो अल्लाह मुबारक करे। दाऊद अच्छा किया अच्छा किया ठीक है ठीक है इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा इंशाअल्लाह पहुंच जाओ फिर उसको फोन कर लेना वो दुबई वाले को, ठीक है ना इकबाल जी? दाऊद ठीक है ठीक है इंशाअल्लाह फिर मैं बोलता हूँ। daud ibrahim की हिंदुस्तान के मायानगरी मुंबई में हो रही ये बातचीत जांच एजेंसियों ने उस वक्त इंटरसेप्ट की थी जब नरेंद्र मोदी ने पीएम पद की बस शपथ ली ही थी। यूं तो भले ही daud ibrahim most wanted underworld don है, लेकिन साल 2014 के पहले ये महज बात सिर्फ कहने भर को ही थी। daud ibrahim के भाई इकबाल कास्कर की गिरफ्तारी के पहले तक ऐसा लगता था कि मुंबई में अंडरवर्ल्ड की दुनिया में खामोशी है, लेकिन daud ibrahim के भाई इकबाल कास्कर की गिरफ्तारी के बाद तो जैसे हड़कंप मच गया। इतना ही नहीं, पुलिस ने daud ibrahim का उसके करीबी छोटा शकील का और दाऊद का पाकिस्तान में मौजूद भाई अनीस इब्राहिम का मुंबई में दखलंदाजी का खुलासा हुआ। इकबाल कास्कर हेलो सलाम वालेकुम। दाऊद वालेकुम सलाम। इकबाल तो बस सुबह में निकलेंगे भाई। दाऊद हाँ इकबाल सुबह में निकाह के लिए। दाऊद कहाँ के लिए? अच्छा अच्छा हाँ ठीक है ठीक है ठीक है मुबारक इकबाल जी जी। रिजवान बात करेगा। दाऊद हाँ रिजवान रिजवान हेलो। दाऊद हाँ रिजवान रिजवान हेलो सलाम वालेकुम। दाऊद सलाम वालेकुम बेटा। रिजवान जी चाचा जान। दाऊद सुबह जाएंगे। रिजवान जी चाचा जान सुबह जाएंगे। उधर दाऊद ठीक रिजवान अभी चार बजे के बाद उधर कब्रिस्तान पर उधर से नासिक के लिए जाएंगे। दाऊद ठीक है ठीक है माशा अल्लाह चलो बहुत मुबारक ठीक है ना।
और क्या हाल? फिर चलो, फिर बाद में बात करता हूँ तुमसे। रिजवान जी जी हाँ हाँ और चाची बड़ी चाची कैसी हैं? दाऊद बड़ी चाची नहीं है, मैं बाहर हूँ। रिजवान वो बाहर हैं। एक मिनट मम्मी बात करेंगी। रिजवाना सलाम वालेकुम भाई। दाऊद सलाम वालेकुम बेटा। हाँ रिजवाना बहुत मुबारक तेरे को, बहुत मुबारक तुम लोगों को। रिजवाना जी भाई आपको भी। दाऊद ठीक है, तुम लोग अभी सुबह निकलेंगे। रिजवाना जी भाई सुबह निकाह के लिए वहां जाएंगे। दाऊद ठीक है ठीक है, और सब ठीक है ना? रिजवाना नहीं भाई, कोई भी नहीं रहा, सब ऐसे ही है। दाऊद माशा अल्लाह, अल्लाह का शुक्रवार है, बुजुर्माने दिन होंगे साथ होंगे इंशा अल्लाह, फिक्र नहीं करो। रिजवाना भाई हसरत को। दाऊद हाँ बिल्कुल बताता हूँ कौन से दिन निकाह है। रिजवाना कल भाई कल असर है। दाऊद कल असर में है। रिजवाना जी भाई। दाऊद कहाँ? शाहजहांपुर में। रिजवाना नहीं भाई नासिक में। दाऊद अच्छा अच्छा ठीक है चलो अल्लाह मुबारक करे। रिजवाना जी भाई आते तो फिर आप। दाऊद हाँ हाँ ईसा अल्लाह। रिजवाना भाई एक मिनट। इकबाल हेलो सलाम वालेकुम। दाऊद वालेकुम सलाम। इकबाल जी दाऊद चलो मुबारक इंशाअल्लाह, चलो अल्लाह ताला करम करेगा इंशा अल्लाह। मैं हजरत को भी बोलता हूँ और वहाँ पे दुआ करो इंशाअल्लाह, ठीक है ना इकबाल जी। दाऊद और इंशा अल्लाह देख लो फिर मैं बोलता हूँ। इकबाल रफीक चाचा तो बुलाया हूँ। दाऊद अच्छा किया अच्छा किया, ठीक है ठीक है इंशा अल्लाह, अल्लाह खैर करेगा इंशा अल्लाह। पहुंच जाओ फिर उसको फोन कर लेना आ वो दुबई वाले को, ठीक है ना इकबाल जी। दाऊद ठीक है ठीक है इंशा अल्लाह, फिर मैं बोलता हूँ। इकबाल ठीक है अल्लाह हाफिज। daud ibrahim और मुंबई में मौजूद इकबाल कास्कर के बीच हुई इस बातचीत को सुनने के बाद जांच एजेंसियों का माथा ठनका था और फिर मुंबई में अंडरवर्ल्ड की तैयार हो रही नई जमीन का पता चला था। इस फोन को daud ibrahim को फोन रखने की बेहद जल्दबाजी दिखाई दे रही थी। दरअसल मोदी सरकार के आने के बाद दाऊद ने फोन पर बात करना एक तरह से बंद कर दिया है, वरना कुछ सालों तक डॉन के अच्छे दिन चल रहे थे। सुनिए daud ibrahim के अच्छे दिनों की ये फोन कॉल्स। इस फोन कॉल में यह भी पता चल रहा है कि कैसे बेधड़क दुबई में बैठे अपने गुर्गों से लोगों को समझा रहा है और एयरपोर्ट से ड्यूटी फ्री शराब लाने की बातें भी कर रहा है। दुबई हेलो सलाम वालेकुम। दाऊद वालेकुम अस्सलाम। दुबई सर हुकुम। दाऊद क्या हुआ? दुबई अल्हम्दुलिल्लाह बताएं। लाउंज में है एयरपोर्ट पे। दाऊद सही है ठीक है। दुबई मुश्ताक भाई भी साथ हैं। दाऊद सही है। दुबई तो इंशा अल्लाह बस पहुंच रहे हैं। दाऊद ठीक है, वो ड्यूटी फ्री पकड़ ले। दुबई वो हा का फुटाने पड़े हैं, वो टानिक पड़ी है ले लिए हैं। दाऊद सही है। दुबई उठा लिया मुश्ताक भाई ने। दाऊद और और क्या हो रहा है? दुबई कुछ नहीं, हम लोग लाउंज में बैठे थे, फ्लाइट थोड़ी डिले है। दाऊद अच्छा। दुबई 40 मिनट डिले है। दाऊद वो मुंशी जी को बोला क्या? मुंशी जी को दुबई क्या बोलना है? दाऊद बोलना मुंशी जी को दुबई ढूंढना पड़ेगा, एयरपोर्ट पे हूँ। आगे बोलना क्या है? दाऊद क्या है तरीका? दुबई समझ गया समझ गया, पहले मैं उसको ढूंढ तो लूं।
दाऊद ढूंढ ले ढूंढ ले जब तक टाइम है तेरे पास दुबई ठीक है मैं ढूंढता हूँ। ओके सलाम वालेकुम। इन फोन कॉल से एक बात तो साफ हो जाती है कि मोदी सरकार के आने के पहले तक daud ibrahim के वाकई अच्छे दिन चल रहे थे। वो कराची में बैठकर मुंबई, दुबई समेत पूरे अंडरवर्ल्ड में अपना सिक्का चला रहा था। लेकिन जैसे ही सरकार बदली उसके उल्टे दिन शुरू होने लगे। पहले इकबाल कास्कर की गिरफ्तारी की खबरें तो अब अमेरिका की संसद में उसके कारनामों पर चर्चा हुई। अमेरिका का संसद में daud ibrahim पर हुई इस बहस के बाद डी कंपनी में हड़कंप है तो वहीं भारत सरकार के इसे daud ibrahim के खिलाफ चलाए जा रहे मुहिम के असर के तौर पर देख रही है।